हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? New India चैनल में आप लोगों का स्वागत है। बुलेट ट्रेन से रिलेटेड एक नया अपडेट आया है। हम सब जानते हैं कि इंडिया में एक बुलेट ट्रेन कॉरिडोर बन रहा है मुंबई से अहमदाबाद के बीच में। तो इसके अलावा आप ये भी जानते हो कि इंडिया में और भी बहुत सारे रूट पर बुलेट ट्रेन चलाने की बात होती रहती है और काफी कॉरिडोर पे प्लानिंग भी चल रहा है। तो इसी से रिलेटेड एक नया अपडेट आया है मुंबई से हैदराबाद के बीच में बुलेट ट्रेन कॉरिडोर का। मुंबई से हैदराबाद के बीच में बुलेट ट्रेन बनाने का डीपीआर बनाकर इंडिया के national high speed rail corporation limited को ये डीपीआर भेजा है। ये गवर्नमेंट बॉडी है जो इस वक्त बुलेट ट्रेन कॉरिडोर पर काम कर रही है। ये डीपीआर रेल डिपार्टमेंट को भेजने के बाद अगर ये डीपीआर को वो अप्रूव कर देते हैं तो फ्यूचर में हमें मुंबई से हैदराबाद के बीच में भी बुलेट ट्रेन चलते हुए दिखाई देगा। इस कॉरिडोर के बारे में हम लोग जानते हैं। तो ये कॉरिडोर किस तरह से बनेगा उसके बारे में जानते हैं। तो ये जो पूरा रूट होगा मुंबई से हैदराबाद के बीच में सात सौ किलोमीटर से भी ज्यादा का लंबा रूट होगा ये, और इस पे बुलेट ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होगी और ऑपरेशनल स्पीड तीन सौ बीस किलोमीटर की रफ्तार की होगी और ट्रेन की कैपेसिटी ऑलमोस्ट साढ़े सात सौ पैसेंजर ले जाने की होगी। इस रूट में दस स्टेशन होंगे। अभी मुंबई से हैदराबाद जाने में करीब चौदह घंटे लगते हैं, लेकिन ये बुलेट ट्रेन कॉरिडोर बन जाने से सिर्फ आप तीन से साढ़े तीन घंटे में ही पहुंच जाओगे। किस रूट से होते हुए जाएगी तो Mumbai Hyderabad bullet train corridor Mumbai से नवी मुंबई, लोनावाला, पुणे, कुरकंब, अकलूज, पंढरपुर, सोलापुर, कलबुर्गी, जहीराबाद और हैदराबाद। तो ये वो प्लेस है जहां से बुलेट ट्रेन होते हुए जाएगी। पिछले साल ही इसके डीपीआर पर काम चालू हो गया था और काफी गवर्नमेंट ने सर्वे करना चालू कर दिया था। इस बुलेट ट्रेन को एयरपोर्ट और मेट्रो स्टेशन से भी कनेक्ट किया जाएगा। इसके पहले भी हम लोगों ने देखा कि दिल्ली से वाराणसी के बीच में बुलेट ट्रेन चलाने के लिए डीपीआर भेजा गया था, लेकिन उसको रेलवे डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिया था क्योंकि वो काफी घुमावदार रूट था। पहले वाला डीपीआर तो कैंसिल हो गया था। अब देखते हैं कि फ्यूचर में कब नया डीपीआर बनकर रेडी होता है, क्योंकि दिल्ली से वाराणसी के बीच वाला रूट बहुत बड़ा है, ऑलमोस्ट साढ़े आठ सौ किलोमीटर का रूट होगा। तो आपको ये मालूम होगा कि तो ऐसे ही बहुत सारे नए रूट्स के प्लानिंग पे काम चल रहा है। अब फ्यूचर में आप देखोगे कि नए नए रूट पे अगर ये सारे रूट पे बुलेट ट्रेन कॉरिडोर बनकर रेडी हो जाता है तो इंडिया में ऑलमोस्ट दस हजार से भी ज्यादा का लंबा हाई स्पीड रेल नेटवर्क बन जाएगा। अभी जो पहला रूट बन रहा है मुंबई से अहमदाबाद के बीच में, उसको काफी प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि लैंड एक्वाजिशन में काफी प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, अभी भी काफी चैलेंजेस फेस करना पड़ रहा है। और गवर्नमेंट का कहना है कि दो हज़ार छब्बीस तक वो रूट ऑपरेशनल होगा। आपको ये भी मालूम होगा कि मुंबई से अहमदाबाद के बीच में चलने वाला हाई स्पीड रेल नेटवर्क ये कॉरिडोर डिले होने की वजह से इसका कॉस्ट भी बढ़ गया है। पहले पंद्रह बिलियन डॉलर लगने वाले थे, बट अनफॉर्चुनेटली अब बीस बिलियन डॉलर लगेंगे। तो जैसे जैसे डिले होता जाएगा वैसे वैसे कॉस्ट भी बढ़ता हुआ जाएगा। तो देखने वाली बात है कि कब तक पहला कॉरिडोर बनकर रेडी होता है। बाकी कंट्रीज में भी बुलेट ट्रेन कॉरिडोर बन रहे हैं। इंडोनेशिया में ऑलमोस्ट हमारे साथ ही वहां पे बुलेट ट्रेन बनना चालू हुआ था और उनका जल्द ही ऑपरेशनल भी होने वाला है। लेकिन हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अभी भी हम लोग कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। अब देखते हैं कि हमारे यहाँ पे कब ऑपरेशनल होता है। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज मेरे New India चैनल को सब्सक्राइब करें, छोटी सी बेल आइकन को जरूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।